वहां से इसमें अंदर आने करें दो रस्ते पड़ रहे तो एक रस्ते से यह लगवा लोगवाग तीन से चार किलो मिटर के दूर पर है इसके अंदर आपको 20 फिट की रोड बिलेगी इसमें पानी की लाइन पहले से प्लोटिंग में डाला वा है और रोड बना के दे रहे हैं यह मकान बनाने के लिए काफी बढ़िया है तो कि नियर वाई आपको स्कूल्स हॉस्पिटल्स सारी फैसलेटिस यहां सब नजदी की मि सब्सक्राइब किजिए और अगर आप डोईवाला और माजरी गांट के एरिया में भी जमीन ढूंड रहे हैं तो उसके भी हमने वीडियो डाले वे हैं उसके लिंक आपको आई बेटन में और डिस्क्रेप्शन में डालोंगा आप उन्हें भी देख सकते हैं वीडियो स्टाट करते हैं प्लोटिंग में आने के लिए दो रस्ते हैं एक यह है यह जोली गारांट जो अपना वाल्याइन होस्पिटल है उसके बगल से होते वह आती है पूरी प्लोटिंग हमारी जो यह रोड यहां से आ रही है यह आपको जो जो लिगारांट मार्केट है जहां से कालो सुच के लिए निकलते हैं उस रोड से यह आ रही है यहां से लगवा लगवा यह चार किलोमेटर के असपास होगा एक लीए प्लोटिंग दिखाता हूं यह प्लोटिंग की स्टार्टिंग है यहां से इसमें 20 पट का रोड दे रखा है अब इसको से हैं due कि पूरा मार्क हो रहा है अब इसक तिह रोड का काम स्टाट होगा इसलिए मटेर्यल पूरा डालके रखा हुआ है— इसमें एंर्ट्री करने के लिए आपको लगला रोडे दिख रही है, ऐसी रोड़ इसमें तीन है इस तरब से भी इसमें रोड डाल रहे हुआ हैं अंदर एंरे के लिए इसके अंदर ही अंदर आप पूरा plotting के चारो तरफ घूम सकते हैं अगर आपको walking करने का सौक है morning में यह आपके इसके अंदर ही पूरा आप track यूज का सकते हैं पुरी road का इस तरफ के पट्टी में हमारे पाप plot बचे वे हैं जो यह मैं दिखा रहा हूं आपको चार से लेक्ए हो सामने जो पीड़ है वहां तक पैप प्लोट बचे वे हैं यहां से जो जो जोरी करंट होस्पिटल है लगबालबाबाद किलो मेंटर के असपास होगा , अ एरपोर्ट canh प्लोटिंग बारे जो ये पेड़ है यहां तक चलीगे, इसके बार ये खतम हो जा रही है आप देख सकते हैं पीछे व्यू देख सकते हैं पुरा माउंटिन व्यू है लोकेशन काफी बड़ी है मकान बनाने के लिए नियर वाई आपको सारे के सारे अगर आप कोई वीडियो पसंद आये हैं और आप इसे विजिट करने चाते हैं तो हमारे नमबर डिस्क्रिस्टन और आपको स्कीन में मिने जा रहा हुआ आप हमें कॉल कर सकते हैं पर मेरी आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज अबांडमेंट लेके आए उससे आप पर हमारा दोनों का टाइम बसता है वीडियो देहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू